Hello, I'm MK Yadav, the founder of theIAShub. theIAShub mentored more than 800 candidates in last 4 years in UPSC CSE. I think we are one of the organizations in India who gave maximum results in the last 4 years. So, जो पैडागॉगी है मेरा, जिस वजह से मैं रैंक इंप्रूवमेंट पे फोकस कराता हूँ या इतने अच्छे रिजल्ट्स दे पाते हैं, वो 3 टीयर्ड है यार। सबसे पहले हम बेसिक एनसीईआरटी पे फोकस करते हैं ताकि बच्चे की कंसेप्चुअल क्लैरिटी हो। उसके बाद हम स्टैंडर्ड बुक्स एंड बाकी जो सप्लीमेंट्री बुक्स प्रोवाइड कराना होता है। और लास्ट वाला मेरे बहुत सारे मॉड्यूल हैं, अगर आपके कुछ सेलेक्टेड स्टूडेंट्स दोस्त हैं या आप उन्हें जानते हैं तो आपने मेरे कुछ कोर्सेज का नाम सुना होगा। क्यूईपी है, quality enrichment, intensive news analysis, current affairs या साइंस ऑफ आंसर राइटिंग। वैसे काफी मॉड्यूल्स हैं जो आपके मार्क्स को एक एक एनरिचमेंट प्रोवाइड कराते हैं। जो अगर आपके किसी भी जीएस पेपर में 80-85 मार्क्स आ रहे हैं तो उसको 100, 105 कैसे लेके आना है। सो, जो भी बच्चे जो कॉलेज में हैं या जो जस्ट यूपीएससी की प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हैं, और यूपीएससी नहीं, अगर आप स्टेट पीसीएस की प्रिपरेशन कर रहे हैं, अगर आप एसएससी कर रहे हैं, एसएससी का तो पैटर्न भी चेंज हो गया है। अब आपको पता है कि टीए टू में, अ, जीएस का जो वेटेज है वो बहुत बढ़ गया है। आप बैंक पीओ की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप रेलवेज की प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप सीडीएस, सीएपीएफ, किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो आपके करंट अफेयर्स और आपका स्टैटिक नॉलेज बहुत अच्छा होना चाहिए। उन सबके लिए NCERT is considered as the basic foundation. आप किसी भी टॉपर, आप यहीं पे ही यूट्यूब पे सर्च करिएगा सिग्निफिकेंस ऑफ एनसीईआरटी, आप किसी भी टॉपर को फॉलो करते हो यूपीएससी या स्टेट पीसीएस के, आप देखेंगे सबने बोला है कि आपको सबसे पहले एनसीईआरटी पढ़ना है। अब उन्होंने तो बोल दिया, अब सिक्स से लेके ट्वेल्थ क्लास में हर सब्जेक्ट की एक या दो एनसीईआरटी है, कुल मिला के टोटल 50 प्लस बुक्स बन जाती हैं। अब उन बुक्स में कौन-कौन से चैप्टर आपको पढ़ने हैं, कौन से नहीं पढ़ने हैं, या प्रॉब्लम क्या है, कुछ न्यू एनसीईआरटी बोलते हैं, कोई ओल्ड एनसीईआरटी बोलता है, आ, हिस्ट्री के लिए बोलता है कि तमिलनाडु की किताब पढ़नी चाहिए, एनवायरमेंट के लिए बोलता है आईसीएसई बोर्ड पढ़ना चाहिए। सो उस एस्पिरेंट्स के लिए बहुत कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है। तो आपको तो पूरा एक साल एनसीईआरटी पढ़ने में ही लग जाएगा। सो इसी प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हम लोग एक 7 डेज का फ्री बूट कैंप लेके आ रहे हैं। आपको क्लास में आना है, ऑफलाइन में हम चंडीगढ़ में स्टार्ट कर रहे हैं ये, और ऑनलाइन में वो सेम ही सेशंस आप सबको ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे भी मिलेंगे। कौन सी क्लास की एनसीईआरटी का कितना सिग्निफिकेंस है, कौन सी बुक के कौन से चैप्टर्स आप स्किप कर सकते हैं, तो सब्जेक्ट वाइज हम आपको 7 डेज में ये 7 सब्जेक्ट्स कवर कराएँगे। सो फिफ्थ से हम स्टार्ट कर रहे हैं। फिफ्थ को मैं इंडियन इकोनॉमी के कंसेप्ट्स बताऊँगा कि कौन-कौन सी क्लास में क्या-क्या जरूरी है। सिक्स्थ को आपको ज्योग्राफी के रेड्डी सर बताएँगे, सेवंथ, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ, इसी तरीके से 7 डेज आपकी टोटल एनसीईआरटी का कवरेज हम बताएँगे किसका कितना वेटेज है। मैं आपको अभी नेक्स्ट 2 मिनट में ब्रीफली समझाऊँगा कि कैसे सेम टॉपिक्स पे मल्टीपल एग्जाम्स में क्वेश्चंस आ रहे हैं।
ये आप अगर देखेंगे तो हम आपको एनसीईआरटी सब्जेक्ट वाइज इतने इतने सेशंस में कवर कराएंगे। अप्रॉक्सीमेटली 80 sessions हैं। इन सेशन के अलावा आपका रेगुलर टॉपर्स के साथ एक मेंटरशिप का सेशन होता रहेगा जो हर हफ्ते होगा, और theIAShub के मेंटर्स के साथ भी सेशन होगा। आप कौन से सब्जेक्ट में वीक हैं, आप सब्जेक्ट के अंदर कौन से चैप्टर में वीक हैं, किस टाइप ऑफ क्वेश्चंस में आप वीक हैं, आप मैच the following में वीक हैं, आप फिल इन द ब्लैंक्स में वीक हैं, आप असर्शन रीजनिंग में वीक हैं, आप मल्टी स्टेटमेंट क्वेश्चंस में वीक हैं। देखिए यूपीएससी ना 12 लाख के आसपास बच्चा फॉर्म भरता है, छह साढ़े छह लाख बच्चा एग्जाम देता है, उसमें से सिर्फ 10,000 ही सेलेक्ट होते हैं। Same goes with the state PCS. अब स्टेट पीसीएस के साथ प्रॉब्लम क्या है, वो 2-3 साल में तो आ रहा है, हरियाणा देख लीजिए, पंजाब देख लीजिए। सो आप, आप जब तक 3-4 साल का वेट करेंगे तब तक तो आपका एज निकल जाएगा। सो इसीलिए जो अपॉर्चुनिटी आपको मिलता है, जैसे भी एचसीएस का, आ, फॉर्म निकलने वाला है नेक्स्ट ईयर का, पंजाब का निकलने वाला है, सो ये अपॉर्चुनिटी हो सकता है आपको 3-4 साल बाद आए अगर आप नेक्स्ट अटेम्प्ट देना चाहेंगे। सो आपको रेगुलर कोर्स करेक्शन करना पड़ेगा। सो हमारे टॉपर्स हैं जो मेरे फॉर्चुनेटली मैं बहुत सारे टॉपर्स के साथ में कनेक्टेड हूं, वो टॉपर्स आपका हर हफ्ते एक सेशन लेंगे, आंसर राइटिंग करेंगे। टॉपर्स कैसे एक आंसर लिखता है, अगर आपको सिमीकरण का आंसर देखना हो, अगर आपको शुभम का आंसर देखना हो, अगर आपको, अ, नम्रता जैन का आंसर देखना हो, जितने भी ये टॉपर्स रहे हैं हमारे, अगर उनके आंसर से आप अपना आंसर कंपेयर करेंगे तो वो तो टेस्टेड मॉडल है यार, उन्होंने तो ये परीक्षा पास की है, इतनी अच्छी रैंक लेके आए हैं। सो टॉपर्स आंसर आपको मिलेंगे। प्लस मैं आपको Report Cards दिखाऊंगा कि कैसे एक आईआईटी कानपुर में एक और स्टार्टअप है हमारी जो AI बेस्ड है, कैसे आपको हेल्प करता है वो AI सिस्टम के through to find out your weakness. अगर मैं आपको बता दूं कि ये पॉलिटी के 6 चैप्टर आपके वीक हैं और इकोनॉमिक्स के ये 3 चैप्टर के आपके वीक हैं, सो आप उन पे ज्यादा फोकस कर पाएंगे। I will show you कि कैसे कैसे हम स्टेप बाय स्टेप निकालते हैं वीकनेसेस। अब मैं आपको ये दिखा रहा हूं कि <clears throat> कौन-कौन से एग्जाम्स के लिए ये एनसीईआरटी का कोर्स रेलेवेंट है। I will give you lot of examples where you can see कि सेम टॉपिक से अलग-अलग एग्जाम में कैसे कैसे क्वेश्चन आया हुआ है। UPSC, PCS, SSC, bank, railway, CDS. Start करते हैं कैसे कैसे प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा है उसने। सो ये क्वेश्चन है प्रेसिडेंट, पॉलिटी का क्वेश्चन है, प्रेसिडेंट में आया, which of the following statement is wrong. Same ही में पीसीएस में पूछा हुआ है, ये शायद एमपी पीसीएस का क्वेश्चन है, एसएससी में पूछा हुआ है, सेम सीएपीएफ में पूछा हुआ है, बैंक्स में पूछा हुआ है, रेलवेज में पूछा हुआ है। सो आपको प्रेसिडेंट पढ़ना ही पढ़ना है एनसीईआरटी से। नेक्स्ट अगर हम चले जाते हैं यूपीएससी में, इन्फ्लेशन, टू मच मनी का कंसेप्ट पूछ लिया, एचसीएस में पूछ लिया, एसएससी में पूछ लिया, सीडीएस में पूछ लिया, बैंक पीओ में पूछ लिया, रेलवेज में पूछ लिया। सो सेम इन्फ्लेशन का कंसेप्ट आपको पढ़ना ही पड़ेगा। मैं कहीं और चले जाऊं हिस्ट्री में, नॉन कॉपरेटिव में, सो यूपीएससी ने पूछा है, एमपीपीएससी ने पूछा है, एसएससी ने पूछा है, ये पीबी व्यापम एक, मध्य प्रदेश में एग्जाम होता है वहां पूछा है, बैंक में पूछा है, रेलवेज में पूछा है। नेक्स्ट और देखिए अगर हम तो फंडामेंटल ड्यूटीज से क्वेश्चन पूछा है, यूपीएससी ने पूछा है, एमपीपीएससी ने पूछा है, एसएससी ने पूछा है, एनडीए में पूछा है। आप अगर देखेंगे तो हर साल यूपीएससी 25 से ज्यादा क्वेश्चंस सिर्फ स्ट्रेट अवे एनसीईआरटी से पूछता है। अगर स्टेट पीसीएस देखेंगे तो 20-25% क्वेश्चंस are directly from NCERT. बहुत सारे आप टॉपिक्स देखते चले जाएंगे कि जहां आपको बहुत सारे क्वेश्चंस मिलेंगे। सेम गोज विद मेंस। अभी मैं आपको सिर्फ एमपीपीएससी दिखा रहा हूं कि इंक्लूसिव ग्रोथ का क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा, सेम एमपीपीएससी ने पूछा। ग्लोबलाइजेशन का क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा, एमपीपीएससी ने पूछा। एफडीए का क्वेश्चन यूपीएससी ने पूछा, एमपीपीएससी ने पूछा। रिवोल्ट ऑफ 1857 यूपीएससी ने पूछा, एमपीपीएससी ने पूछा। आप कोई भी परीक्षा देना चाहेंगे आपको NCERT is indispensable for your preparation. तो जब आपको पढ़ना ही है, so why why shouldn't we cover NCERT during our college days? College के सेकंड ईयर में, इवन फर्स्ट ईयर में <clears throat> अगर आप देखेंगे तो पिछले चार साल से हम यंगेस्ट आईएएस के साथ एसोसिएटेड हैं। आप देखेंगे रितिका जिंदल इन 2019 18 एग्जाम, फिर सिम्मी करण हैं और अभी मृदुल शिवहरे हैं एंड ऑल, ये सब बच्चे हैं जो साढ़े इक्कीस बाईस साल में आईएएस बन रहे हैं। All of them started their preparation from college days. Simi Karan इकलौता बच्चा था जो लास्ट सेमेस्टर में थोड़ा थोड़ा पढ़ने लगा था और प्री मेंस के बीच में बहुत सारा पढ़ा था। मृदुल अगर आप देखेंगे तो he got the opportunity to take admission in IIT, but उसने डिसाइड किया वो आईआईटी नहीं जाएगा और नॉर्मल कॉलेज से ग्रेजुएशन करेगा, सो that यहां उसको एक्स्ट्रा टाइम मिल पाए। कुछ तो सेक्रीफाइसेस आपको करना पड़ेगा। तो अगर आपको फर्स्ट अटेम्प्ट या सेकेंड अटेम्प्ट में यूपीएससी की परीक्षा या स्टेट पीसीएस की परीक्षा पास करनी है तो आपको कॉलेज के टाइम में ही प्रिपरेशन स्टार्ट करनी पड़ेगी और उसके लिए एनसीईआरटी is the base. आप इस वीडियो को देखने के बाद कुछ टॉपर्स के वीडियो देखिएगा, आप सर्च करिएगा एनसीईआरटी नीड बाय टॉपर। आप जो भी टॉपर फॉलो करते हैं, अब चाहे वो श्रुति शर्मा हो, चाहे कोई भी आप टॉपर आप उठा लीजिएगा और उसके वीडियोस देखिएगा कि उन्होंने एनसीईआरटी के बारे में क्या कहा है। सो, ये जो Report Cards होगा आपका, डेली आपका टेस्ट होगा एनसीईआरटी में। अगर मैं आपको दिखाऊं कि आपको कैसे अवेलेबल होगा ये, सो, इस तरीके का एक पोर्टल मिलेगा यार आपको। आप इकोनॉमिक्स, एनवायरमेंट, जो भी आपको चूज करना है आप यहां जाइएगा। आप अंदर जाके आपको ये ये क्लास वन हो गया, ये सेशन टू हो गया, ये सेशन थ्री हो गया, ये सेशन फोर हो गया। आप यहां जाके notes डाउनलोड कर सकते हैं। आप यहां क्लिक करिएगा, आपके notes आ जाएंगे, आप वो notes पढ़ लीजिएगा। फिर यहां जाएंगे तो आप टेस्ट दे सकते हैं, जैसे ये टेस्ट मैंने ऑलरेडी दिया हुआ है। नेक्स्ट आप यहां जाइए, आप टेस्ट अटेम्प्ट करिए, आप इस पे क्लिक करिए और आप टेस्ट स्टार्ट कर दीजिएगा। जो मैंने आज पढ़ाया है उसका उसी दिन टेस्ट हो जाएगा आपका, सो that we know आपको कितना समझ में आ रहा है, कितना नहीं आ रहा है। आप ये अटेम्प्ट करते रहिएगा जो भी आपको टेस्ट करना है। सपोज कीजिए मैं इसको सबमिट कर देता हूं, तो आपको एक फाइनल Report Cards मिलेगा। उससे क्या फायदा होगा? ये Report Cards आपको बता रहा है कौन सी रैंक है, आप एनालिटिकल बेस्ड क्वेश्चंस में कमजोर हैं कि फैक्चुअल बेस्ड क्वेश्चंस में कमजोर हैं कि दोनों में कमजोर हैं। नेक्स्ट एक्यूरेसी एनालिसिस कि इजी जो क्वेश्चन है उसमें आपका परफॉर्मेंस क्या है, मॉडरेट क्वेश्चंस में परफॉर्मेंस क्या है, हार्ड क्वेश्चंस में परफॉर्मेंस क्या है। ये है जो सबसे जरूरी है। अगर सपोज कीजिए मैंने आज आपको चार चैप्टर पढ़ाए, पांच चैप्टर पढ़ाए, एक चैप्टर सिक्स क्लास का है, उसी से रिलेटेड सेवेंथ का एक चैप्टर है, नाइन्थ का एक चैप्टर है, इलेवंथ का एक चैप्टर है। आ, मेरे पास एक लिस्ट आ जाएगा कि ये आपका एरियाज ऑफ स्ट्रेंथ है और ये आपके एरियाज ऑफ इंप्रूवमेंट है। मतलब आपको इन इन चैप्टर्स में और एफर्ट्स डालने हैं। जो हमने वीडियो देख लिया, हम आपको chapter wise areas of improvement बता पाएंगे ताकि हम उस पर और काम कर सकें। नेक्स्ट अगर मैं जाऊं तो आपको क्वेश्चन टाइप मिलेगा कि यार क्योंकि यूपीएससी छह सात तरीके के क्वेश्चन पूछता है, हर टाइप ऑफ क्वेश्चन में अलग एनालिटिकल स्किल चाहिए होती है। आप स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस में कमजोर हैं या डेफिनेशन बेस्ड क्वेश्चंस में कमजोर हैं या कंसेप्ट बेस्ड क्वेश्चंस में कमजोर हैं। अगर आपको ये मिलेगा, हम आपको उसी टाइप के और क्वेश्चंस प्रोवाइड कराएंगे। सिस्टम जो है वो आपको और क्वेश्चंस जनरेट करके देगा अगर जिस भी टाइप ऑफ क्वेश्चंस में आप कमजोर आ रहे हैं। फिर आप अपना क्वेश्चन एनालिसिस देख रहे हैं, यहां पे आपको वीडियोस मिलेंगे कि ये क्वेश्चन है, उसका जो डिस्कशन है वो आपको यहीं पे अवेलेबल हो जाएगा। तो ये पोर्टल मिलेगा आपको, जो पोर्टल बहुत जरूरी है आपके लिए। जो मैं आपको बता रहा था वो हमने स्क्रीनशॉट्स भी लगाए हैं, ये आपके एरियाज ऑफ स्ट्रेंथ हो गए हैं। अगर एरियाज ऑफ इंप्रूवमेंट हैं तो हम कोशिश कर रहे हैं उन सारे एरियाज ऑफ इंप्रूवमेंट का आपको हैंडआउट मिले और सिर्फ उन्हीं चैप्टर्स का आपको एक डिटेल्ड डिस्कशन का वीडियो मिले। ये अभी इन प्रोसेस में है, हम ये अवेलेबल करा देंगे बिफोर द बैच स्टार्ट्स। ये क्वेश्चन टाइप है जो मैं आपको बता रहा था, आप ट्रू फॉल्स स्टेटमेंट में कमजोर हैं, आप असर्शन रीजनिंग में हैं, आप चूज द करेक्ट अल्टरनेटिव में हैं, आप image based question, map based, location based questions आते हैं, या आप फिल इन द ब्लैंक्स वाले क्वेश्चंस में कमजोर हैं। सो आपके ये आपको एक लीडर बोर्ड दिखाई देगा। सो अगर आपको एनसीईआरटी का होलिस्टिक कवरेज करना है इस तरीके से, सो सबसे पहले आप एक बूट कैंप अटेंड कीजिए जो आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है। देखिए यूपीएससी की प्रिपरेशन करना डिफिकल्ट है, बट आईएएस सबको बनना है। बट ये जो बनना है ना, जो जो अचीवमेंट है और जो एस्पिरेशंस का गैप है, आप एस्पायर तो कर रहे हैं यूपीएससी आईएएस बनना, डीसी की गाड़ी देख के लगता है, एसडीएम की गाड़ी देख के सबको लगता है कि हम बन जाएं, या पुलिस आईपीएस की गाड़ी देख के लगता है। एस्पिरेशंस और अचीवमेंट के बीच का जो गैप है वो आप ही को फिल करना पड़ेगा। हम आपको बस डायरेक्शन दे सकते हैं कि यार इस तरीके से अगर हम पढ़ेंगे तो बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि आप इस परीक्षा को पास कर पाएं। साथ में मिलकर मेहनत करेंगे। सबसे पहले आप ये सेवन डेज फ्री बूट कैंप के लिए रजिस्टर कीजिए ताकि आपको समझ में आए कि ये परीक्षा क्या होती है, कौन-कौन से परीक्षाओं में एनसीईआरटीज आपका हेल्प कर पाएगा। सो ये सेवन डेज का फ्री बूट कैंप है। डिस्क्रिप्शन में हमने आपको लिंक दिया है, आप उस लिंक पे रजिस्टर करिए।
सो दैट टीम आपसे कांटेक्ट कर पाए। अगर आप ऑनलाइन अटेंड करना चाहते हैं, अगर आप ऑफलाइन अटेंड करना चाहते हैं, ये जो भी सेशंस होंगे उसके कुछ हैंडआउट्स होंगे वो हम आपको अवेलेबल कराएंगे, कुछ टॉपर सेशन होंगे वो हम आपको अवेलेबल कराएंगे। सो ये सेवन डेज के बूट कैंप को अटेंड करते हैं और फिर उसके आगे देखते हैं कि हमें कौन सी परीक्षा देनी है। अगर आपको एचसीएस देना है, आपको हिमाचल प्रदेश पीसीएस देना है, पंजाब देना है, मध्य प्रदेश पीसीएस देना है, यूपी पीसीएस देना है, बिहार पीसीएस देना है, यूपीएससी देना है, एसएससी देना है, बैंक पीओ देना है, कौन सा एग्जाम, कौन सा एग्जाम आप देना चाहते हैं और उसकी किस किस तरीके से तैयारी करनी है। सो रजिस्टर कर लीजिए और सेशन अटेंड करेंगे। थैंक्स यार।